अगर आपकी स्किन लूज़, ढीली, लटकी हुई सी होने लग गई है, चेहरे के ऊपर रिंकल्स और फाइन लाइंस आने लग गई हैं, चेहरे के जो पोर्स हैं वो ओपन हो गए हैं, यानी कि आपके चेहरे की स्किन के रोम छिद्र बड़े होने लग गए हैं, लार्ज होने लग गए हैं। जब भी हमारी स्किन के पोर्स लार्ज हो जाते हैं तब भी हमारी स्किन सैगी लटकी हुई सी दिखाई देती है। और जब ये पोर्स ज़्यादा खुल जाते हैं इसके कारण हमारी स्किन एक्स्ट्रा ऑयल भी प्रोड्यूस करने लग जाती है, जो हमें देती है मुहासे, पिंपल्स, एक्ने। ये मुहासे, पिंपल्स, एक्ने तो ठीक हो जाते हैं, बाद में ये छोड़ जाते हैं अपने निशान जो देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। एक खूबसूरत स्किन के ऊपर अगर दाग धब्बे हो वो अच्छी लगेगी? नहीं लगेगी ना। आज मैं आप लोगों के लिए जो Face Pack लेकर आई हूँ वो आपकी स्किन की इन सभी ढेरों प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा। और इसके साथ साथ अगर आपके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हो रहे हैं, कालापन आ गया है, जिसके कारण आपकी स्किन बिल्कुल डल, मुरझाई, बेजान सी दिखाई देने लग गई है, सन टैन हो गया है, ये सब चीज़ों को दूर करने में आपकी बहुत हेल्प करेगा। और वो छोटी सी चीज़ आपके, आप सभी के किचन में बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगी। तो जानते हैं आप मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ? चलो मैं आपको एक हिंट देती हूँ। वो आपकी सब्ज़ी के स्वाद को दोगुना करने में सक्षम है। अब आ गया समझ में? जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे। टमाटर। टमाटर हमारी सब्ज़ी के स्वाद को तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, लेकिन आप ये नहीं जानते अगर हम उसका इस्तेमाल अपनी स्किन के ऊपर करेंगे तो जो आपकी स्किन में चेंज लाएगा उसको देख के आप हैरान हो जाओगे कि ये छोटी सी चीज़ जो हमारे सामने हर समय 24 घंटे हमें दिखाई देती थी, ये इतना ज़्यादा बेनिफिट दे सकती है हमारी स्किन को, ये महंगे से महंगे फेशियल को फेल कर सकती है। मेरा दावा है अगर आपकी शादी होने वाली है, आप अगर इस टमाटर को एक महीना पहले अपने चेहरे के ऊपर घिसने लग जाओगे ना, आपके चेहरे के ऊपर जो glow आएगा, जो चमक आएगी, सभी आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आजकल आप कौन सा महंगे वाला फेशियल करा रहे हो जो आपकी स्किन इतनी glow कर रही है, आपकी स्किन के ऊपर इतना निखार है, इतनी चमक है। आप सभी वो सुनना चाहते हो ना? बिल्कुल चाहते हैं, हम सभी सुनना चाहते हैं कि सभी हमारी स्किन की तारीफ़ करें। तो इस टमाटर को अपनी स्किन के ऊपर कैसे यूज़ करना है, इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो को एंड तक पूरा देखना है, स्किप करके वीडियो नहीं देखनी, कोई भी मेन पॉइंट छूटना नहीं चाहिए ताकि हमें हमारे इस Face Pack का पूरा बेनिफिट मिल पाए। तो इस Face Pack को कैसे बनाएंगे, कैसे लगाएंगे, इसके बारे में बात करते हैं हम अपनी वीडियो में।
हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग खुश होंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। और अगर आपने इस Face Pack का इस्तेमाल किया है जिस तरीके से मैंने बताया है, आपकी स्किन के ऊपर उसने कैसे रिजल्ट दिखाए हैं, वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो मैं सबसे पहले अपने चेहरे को साफ़ कर लेती हूँ। अपने चेहरे को साफ़ करने के लिए मैंने कच्चा दूध लिया था, उसमें कुछ बूंदें मैंने नींबू के रस की डाल दी थी, जिसके कारण वो फट गया था। ये बहुत ही अच्छा क्लींजिंग मिल्क बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। लेकिन जिन लोगों को नींबू सूट नहीं करता और जो लोग ये सोचते हैं कि अगर इसका इस्तेमाल करेंगे तो उनके चेहरे पे कोई इस तरह की कोई दिक्कत ना हो जाए, तो वो इसको स्किप कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। इससे आपके Face Pack के रिज़ल्ट पे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप गुलाब जल ले सकते हो या वैसे ही कच्चा दूध लेके अपनी स्किन को साफ़ कर सकते हो, जिससे आपको सूटेबल हो आप उससे अपनी स्किन को साफ़ करें। उसके बाद हम करते हैं दूसरा स्टेप। स्क्रब बनाने के लिए मैं लूँगी दो से तीन चम्मच कच्चे दूध के, आधा चम्मच सूजी, एक चम्मच टमाटर का पल्प। जिस तरह Face Pack लगाने हमारी स्किन के लिए ज़रूरी हैं, वैसे ही स्क्रब करना भी बहुत ज़रूरी है स्किन के लिए, ताकि हमारे स्किन के जो पोर्स हैं वो खुल जाएं, हमारी स्किन अच्छे तरीके से सांस ले पाए। जब हम स्क्रब को करते हैं तो स्क्रब हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, यानी कि हमारे चेहरे के ऊपर एक डेड लेयर होती है स्किन की, उसको निकाल देता है। अब हमने एक बार तो स्क्रब कर लिया, वो डेड लेयर निकाल दी, अब नीचे से हमारी बहुत प्यारी सॉफ्ट glowing skin आई है, लेकिन हम नेक्स्ट डे फिर उसके ऊपर स्क्रब करेंगे तो वो, वो जो हमारी प्यारी सी सॉफ्ट स्किन आई है ना, वो डैमेज हो जाएगी, जिससे हमारी स्किन अच्छे होने की बजाय ख़राब हो जाएगी। इसलिए स्क्रब को हफ्ते में सिर्फ एक ही बार करना है या दस दिन में एक बार करें, रोज़ स्क्रब नहीं होता। इस बात का आपने खास ख्याल रखना है। स्क्रब करने से डेड स्किन तो निकलती है, ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स भी निकलते हैं। जो लोग हार्ड स्क्रब का इस्तेमाल नहीं कर सकते, जैसे जिनकी स्किन सेंसिटिव है या बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, उनके लिए सूजी बहुत ही अच्छा स्क्रब का काम करती है, क्योंकि ये नेचुरल स्क्रब है, ये टैनिंग को भी निकालती है। देखिए फ्रेंड्स, मेरा स्क्रब हो चुका है। आप चाहो तो अपने चेहरे को वॉश कर सकते हो, लेकिन मैं डायरेक्ट ही इसके ऊपर अपना स्क्रब लगाऊंगी, मैं अपने चेहरे को वॉश नहीं करूंगी।
Face Pack बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूँगी एक चम्मच जौ का आटा। जौ का आटा स्किन को निखारने से लेके स्किन को टाइट बनाने तक के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अब लेंगे एक चम्मच नींबू का रस। नींबू के रस में विटामिन सी भरपूर होता है। ये कोलेजन को बढ़ाने में हेल्प करता है, झुर्रियों को कम करता है और हमारी स्किन को टाइट करता है, क्योंकि ये एंटी एजिंग के गुणों से भरपूर है। अब मैं ऐड करूँगी एक चम्मच हनी यानी शहद। इसमें भी एंटी एजिंग के गुण पाए जाते हैं जो ढीली त्वचा यानी स्किन को कसने में हेल्प करते हैं। अब मैं ऐड करूँगी दो चम्मच टमाटर का पल्प। टमाटर का पल्प हमारी स्किन को टाइट बनाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यह हमारी स्किन पर कसावट लाता है। यह हमारी स्किन को चिकना बनाए रखने में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करके अपने पूरे चेहरे के ऊपर और गर्दन के ऊपर लगा लेंगे। अगर फ्रेंड्स आप लोगों के पास जौ का आटा नहीं है, आप बेसन ऐड कर सकते हो, किचन का आटा ऐड कर सकते हो, ठीक है। और जिन लोगों को नींबू या टमाटर सूट नहीं करता, देखो नींबू को तो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन ये टमाटर का ही बना तो आप टमाटर को स्किप कर दोगे तब तो इसके आपको बेनिफिट नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर आपको टमाटर सूट नहीं करता तो प्लीज़ आप इसको बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, क्योंकि जिन लोगों को टमाटर सूट नहीं करता उनकी स्किन में रेडनेस आ सकती है, ईचिंग हो सकती है। नींबू के लिए तो एक ऑप्शन है, आप उसकी जगह संतरे का रस ऐड कर सकते हो या मौसमी का रस ऐड कर सकते हो। टमाटर ऑयली स्किन वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। अब आप ये मत समझना कि टमाटर अगर ऑयली स्किन वालों के लिए अच्छा है तो नॉर्मल या Dry Skin वाले इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। आप इस Face Pack को डेली भी लगा सकते हो। बस इस बात का आपने ध्यान रखना है कि आपने डेली Face Pack को सुखाना नहीं है। दस मिनट लगाओ, जब वो गीला ही हो तभी वॉश कर लो। सुखाने से आपकी स्किन को नुकसान हो सकता है, लेकिन अगर आप गीला गीला ही साफ़ कर दोगे तब ये Face Pack आपको बहुत अच्छे बेनिफिट देगा, क्योंकि इस Face Pack ने आपकी स्किन को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और अपने सारे गुण आपकी स्किन के अंदर छोड़ दिए हैं। मैंने अपने पूरे फेस के ऊपर Face Pack लगा लिया है। अब मैं आपको मिलती हूँ पंद्रह मिनट के बाद। देखिए इस Face Pack को लगे पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब मैं अपने चेहरे को धोकर आती हूँ। धोने के बाद आप रिज़ल्ट देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा आया, बहुत ही गजब का आया। स्किन इतनी glow कर रही है, इतनी सॉफ्ट हो गई है कि मज़ा आ रहा है इसको छूने में। अब मैं अपने चेहरे के ऊपर मॉइस्चराइज़र लगाऊंगी। अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं अपनी बनाई क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपना मनपसंद कोई भी मॉइस्चराइज़र लगाएं। Face Pack लगाने के बाद आप अपनी स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करें। तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से Face Pack को बनाएं, इसके बेनिफिट उठाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।